कि सुभा के पाच बजे तो गाइस अभी हम सुभा सुभा कुकी बस्ति पर एक्स्प्लोर की लिए जा रहा है बहुत संदर और यह पर देख सकते हैं जील है उसे हमने पूरा खाली दिखाए ओ भाई यहां पर कहा आगे देख सकते हैं अभी हम जाएंगे यहां से चल उपर से एसा गिर गया है थे फिर खतम हो गया चल आप चल यहां का सब चेक्ट डेडलेस पॉइंट है देख सकते और सामने चार्ज भी होगा तो चारों तरब संदर संदर यह पर और यह पर देख सकते कुछ लिखा भी है और यह पर निमबुए देखे निमबुए लेसे आपर व्लोक से एक नए से वीडियो में आप लोग का बहुत-बहुत स्वागत है तो गाइस आज हम तेलिया मुला के जो ब्यूटिफुल जो बस्ति यहां कुकी बस्ति कहते हैं यहां पर एक्टो करेंगे जाके कैसा दिखता है कुकी बस्ति और क्या किया है वह आपर यह पर दे सकते हैं आपर लौक के जारड़ा और साइब केपाश के जारड़ा बहुत सारे और केले के भगान यह पूरा बस्ति है का इसबहुत संुदर जगह है बहुत यह पार दिख सकते तो गाइस देख सकते हैं मेरुसर्पितम है और अभी हम कुकी बस्ती पर जा रहे हैं तो बहुत अच्छा लग रहा है और जगा यहां का बहुत सुंदर है देख सकते हैं यह बहुत ही सुंदर है बिल्कुल ओसम जगा है तो गाइस मैं पहले ही कहा है चुको आज वीडियो थोड़ा हील रहा है क्योंकि मेरे साथ जो मु मेरा रहा है भांग बार के आया घर से देख सकते हैं बहुत सुंदर जगाई तो यहां पर पहार देख सकते हैं अभी उपर की तरफ जायेगे कूकी बस्ती पर और यहां पर नीचे देख सरह गाई बहुत सा गोमाता है को भी चराया गया है या पर घास खा रहा है देख सकते हैं अभी हम सामने की तरफ चाहेंगे वाव तो अभी हम यहां से सीधे चले जाएंगे इस रोट से और यहां पर देख सकते हैं चाहरो तरह आपको मतलब रबर की पेड़ दिखेंगे और मतलब बहुत बड़ी बड़ी जील दिखेंगे और मैं जहां जा रहा हूँ एह बहुत ही ओसम जगा है यहां का बहुत ही ओसम जग पूरे जंगल के बीचों बीच एक आव बसा है उपर बहुत सुन्दर जगा है गाइस और सामने कोई आ भी रहा है ज्यादा लोग दिखाई नहीं दे रहा है आपर क्योंकि अभी सुभे का टाइम है और देख सकते हैं मिर्ची के हम बगान दिख रहा है हमें क्योंकि यह विल दिखा और उपर गाइस एक बहुत बड़ा चर्च है जहांताक मुझे इंफ्रमेशन मिला है उपर एक चर्च है शायद हो सकता है तो गाइस अभी हम जाएंगे सीदे कुकी बोस्ति यहां पर देख से यहां से जल जल लिया हो तो इस सफर में यहां पर देख से जारता अगल और यहां पर पहार तो गाइस यहां पर देख सकते बहुत ही सुन्दा जगाए और यह बहुत उपर है जल लिया तो आएगा की नहीं और यहां पर देख सकते हैं देखिए बड़े बड़े विशाल विशाल पेर और यहां पर देख सकते जंगल जल्दी यहां कैमरा सिधा पकर जल्दी यहां बहुत बयानक जगा अगर भूत ने पकर ले तो गजदन मरोड देगा और खतम खेल चल्द यहां का सब्चेट डेडली स्पॉइंट दिखाते जल्दी इधर से आजा तो यह सब्चेट डेडली स्पॉइंट है को की बोस्ति का यहां पर देख से गिर गए तो खतम खेल खतम और नीचे टाइगर भी रहते हैं जंगल में समझ गए और यहां पर देख सकते हैं यहां पर खेती बारी करते हैं सब खेद दिखाई दे रहे उपर से मतलब नीचे बहुत सारे खेद दिखाई दे और हम बहुत उपर है गाईस या पर oxygen लेबल बहुत ही कम है बहुत उपर यह वस्ती गाईस देख सकते हैं पर चारों तरफ सिर्फ जंगल है जंगल के बीचों बीच यह वस्ती और इतना उपर उ शायद वो चर्श का मुझे प्रास दिखाई देता है बरासा देख सकते हो आपर भी एक माइस्टोन और चारू तरफ का वेदर अभी मतलब चारू तरफ का एट्मस्पेर बहुत ही सुनतर है गाइस या देख सकते हैं अगर जल्दी या प्रितम और यहां देख सकते हैं देखिए आएम दा वे यहां पर कुछ लिखा है परूंगा निए आएम दा वे एंद तुद एंड लाइफ यहां पर देखिए गौड ब्लेस यू भी लिखा है और यह देखिए नीचे देख सकते हैं बहुत भारी मात्रा पर उस पहारी पर हमें बनाना केले की पेड़ दिखाई दे रहे देख सकते हैं बहुत साधे यहां पर दिखाई दे रहे और बहुत सुन्दर सुन्दर यहां पर ब्रेक्ष दिखाई दे रहे और नीचे गाइस स एक पेर उपर उठाय कितना लंबा पेर है कि और यहां से भी अभी जाएंगे सामने थोड़ी और कुछ दिखाई दे रहा है हमें यहां के गाइस लोकल लोग यहां पर खेती बारी करते और समने हमें एक निमबू की बखान दिखाई देदे देखे देख सकते हैं नीम्बू भी पकड़ा है मतलब बहुत ही बड़ा भगान है यहाँ पर भी दिखा बहुत सारी नीम्बू यहाँ पर है और यहाँ पर भी देख सकते हैं पीछे बहुत बड़ा यह भगान भगान पर नहीं जाएंगे यहाँ पर देख सकते हैं सामने और भी जा कि अचित खजा जाए एंग क explains